आप सबके लिए एक जानकारी है, जुलाई 2024 का current Affairs जितना हम लोगों ने पढ़ा था टुकड़े टुकड़ों में, उसका कंप्लीट कम्बाइनेशन कंपाइल करके एक जगह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का कलेक्शन बना है, बनाया है मैंने। 50 क्वेश्चन है, टोटल 50 क्वेश्चन का कलेक्शन है, उसमें 50 क्वेश्चन हैं, 50 क्वेश्चन हैं, उसमें अपना टेस्ट लगाइएगा, उसे प्रैक्टिस कीजिएगा। वो आपको कल संडे, कल संडे के दिन आपको वीडियो मिल जाएगा। जो थंबनेल होगा इस तरह से होगा, जो दिख रहा है आप लोगों को थंबनेल इस तरह से मिलेगा और वो देख लीजिएगा, वो आपको मिल जाएगा वहाँ, उसे प्रैक्टिस कीजिएगा। सुबह छः बजे, सुबह छः बजे सिक्स ए एम में आपको वीडियो मिल जाएगी। कंप्लीट प्रयास कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा। सुबह छः बजे आपको इसको सेशन करके इसको कमेंट में अपने जवाब जरूर नोट कीजिए, कितना आप लोगों ने अपना रिकॉर्ड, अपना स्कोर जरूर शेयर कीजिएगा, कितना आपका सही हुआ। 50 जो क्वेश्चन मैं, मैंने डाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जुलाई 2024 का कंप्लीट। उसी तरह से अगस्त का भी आएगा, अगस्त का भी 2024 का जो current Affairs हम भी पढ़ रहे हैं उसका कंप्लीट इंपॉर्टेंट प्रश्न का कलेक्शन एक साथ मैं बनाकर फिर उसे अपलोड कर दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कमेंट में यह बताइएगा कि एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाले प्लेयर कौन है, एक ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाले प्लेयर कौन है, आयोजक इसका है। आज के वीडियो में हम लोग ये भी देखेंगे, आज के वीडियो में हम लोग ये भी देखेंगे कि ओलंपिक में भारत को सिक्स्थ मेडल मिल चुका है, छठा मेडल मिल, मिल चुका है। किस रूप में मिला है, किसके द्वारा मिला है और रिकॉर्ड उन्होंने क्या बनाया है, सबसे युवा खिलाड़ी बन गए कौन है, ओलंपिक में मेडल जीतने वाले सबसे युवा खिलाड़ी बने हैं। और P R Sreejesh hockey player हैं, उनको कौन सी जिम्मेदारी दी गई है ओलंपिक में फिर से, और ओलंपिक में और भारत में भी हॉकी के फील्ड में ही नई जिम्मेदारी दी है, कौन सी जिम्मेदारी दी गई है उसके बारे में इसी वीडियो में समझेंगे। चलिए, जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और स्टडी ग्रुप में अपने फ्रेंड के साथ, अपने रिलेटिव के साथ जरूर शेयर भी करते चलिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और घंटी को बजाकर ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिसके कारण सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंचता रहेगा। चलिए इंपॉर्टेंट सेशन स्टार्ट करते हैं। कावा, कावा का फुल फॉर्म क्या है? C A V A, Central Asian Volleyball Association. 2024 का खिताब किसने जीत लिया है? 2024 ये वॉलीबॉल जो टूर्नामेंट हुआ है इसको जीत लिया है भारत ने। इंडिया ने जीत लिया है, किसे हराया है? तो नेपाल को हराया है, नेपाल उपविजेता बनी है। ये फोर्थ एडिशन था, चौथा संस्करण था और चौथे संस्करण को भारत ने जीत लिया। इसके जीत के साथ ही भारत दो बार इस चैंपियन को दो बार जीत चुका है इस खेल को।
और इसका आयोजन कहाँ होता है? तो नेपाल में इसका आयोजन हुआ था, काठमांडू में आयोजन हुआ था, दशरथ स्टेडियम में, दशरथ स्टेडियम में। इसका आयोजक कौन है? तो नेपाल वॉलीबॉल एसोसिएशन। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बुद्धदेव भट्टाचार्य। ये वेस्ट बंगाल के, पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। इनका निधन 8 अगस्त 2024 को हो गया है। 8 अगस्त 2024 को इनका निधन हो गया, 80 वर्ष की एज में, 80 वर्ष की एज में इनका निधन हो गया है। ये 2000 से, 2000 से 2011 तक, 2011 तक पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। बुद्धदेव भट्टाचार्य इनका नाम है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पर्वत प्रहार अभ्यास। पर्वत प्रहार अभ्यास लद्दाख में इसका आयोजन किया गया भारतीय सेना द्वारा, भारतीय सेना द्वारा लद्दाख में इसका अभ्यास किया गया है। पर्वतीय क्षेत्र में अपने अभ्यास को सरल करने के लिए इसका अभ्यास को किया गया पर्वत प्रहार। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है वर्ल्ड ट्राइबल डे, यानी कि वर्ल्ड विश्व आदिवासी दिवस कब मनाते हैं? तो 9 अगस्त को, 9 अगस्त को मनाते हैं विश्व आदिवासी दिवस। और जन विश्व आदिवासी दिवस, इसे हम लोग international day of the world's indigenous people इस रूप में भी जानते हैं इस डे को, इसे भी ध्यान रखिएगा। International day of world indigenous people इस नाम से भी जानते हैं। जनजातीय गौरव दिवस कब मनाते हैं? 15 नवंबर को, 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस यानी कि tribal pride day, tribal pride day मनाते हैं 15 नवंबर को। किसके जयंती है? बिरसा मुंडा के जयंती है। बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ? तो झारखंड के, झारखंड के खूंटी जिला में हुआ था। बिरसा पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है लिंगसुई 36-1। ये लिंगसुई 36-1 क्या है? तो दक्षिणी चीन सागर में, दक्षिणी चीन सागर में चीन द्वारा एक बड़े गैस क्षेत्र की खोज की गई है। बड़े गैस क्षेत्र की खोज की गई है जिसका नाम है लिंगसुई 36-1, इस क्षेत्र का नाम है। तो इस क्षेत्र पर जो दक्षिण चीन सागर के जो विवादित क्षेत्र है उस पर फिलीपींस, वियतनाम, मलेशिया, ब्रुनेई और ताइवान, ये सभी देश भी उस क्षेत्र पर अपना दावा करते हैं। ये विवादित क्षेत्र है। तो गैस के मिल जाने से यह विवाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और इस, इस क्षेत्र को 9 डैश लाइन के नाम से भी जानते हैं, 9 डैश लाइन के नाम से भी इसे जानते हैं। 9 डैश लाइन, क्या क्या लिख रहे हैं, 9 डैश लाइन के नाम से भी जानते हैं इस क्षेत्र को। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। जापान में जापान में seven point one, seven point one magnitude का भूकंप आया है। कहाँ आया, किस द्वीप पर आया है? तो जापान के दक्षिणी द्वीप है, दक्षिणी द्वीप है क्यूशू, क्यूशू द्वीप पर आया है। ये जो लास्ट में दिख रहा है इसके बारे में मैंने क्यों लिखा इसके बारे में बताऊंगा। दक्षिणी द्वीप पर आया 7.1 रिएक्टर का मैग्नीट्यूड का भूकंप आया है। जापान में चार द्वीप मेन जो है चार द्वीप हैं, बड़े बड़े द्वीप जो है, चार द्वीपों का समूह है। अगर उत्तर से दक्षिण की ओर देखा जाए तो सबसे पहले होकाइडो, दूसरा है होन्सु, तीसरे नंबर पे शिकोकू और चौथे नंबर पे होन्सु क्यूशू। तो क्यूशू द्वीप पर ही भूकंप आया है। क्षेत्रफल में अगर इस तो उत्तर से दक्षिण की ओर हम लोग देखा, सबसे पहले कौन सा है, उत्तर से दक्षिण की ओर, नॉर्थ टू साउथ हम लोग देखा। अगर क्षेत्रफल के हिसाब से सब देखा जाए, क्षेत्रफल में होन्सु सबसे बड़ा है। होन्सु जो द्वीप है जो सेकेंड नंबर का, ये सबसे बड़ा है। तो वन नंबर पे क्षेत्रफल में वन नंबर पे होन्सु आ जाएगा, दूसरे नंबर पे होकाइडो आ जाएगा और तीसरे नंबर पे क्यूंसू, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे शिकोकू। क्षेत्रफल के हिसाब से, और क्षेत्रफल में अगर बड़ा प्रश्न बनता है कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जो जापान का द्वीप कौन सा है, तो होन्सु हो जाता है एक नंबर पे, दूसरे नंबर पे होकाइडो। सबसे छोटा क्षेत्रफल में कौन सा हो जाएगा, तो शिकोकू, क्षेत्रफल के हिसाब से। जापान की राजधानी टोक्यो है, टोक्यो जो कि होन्सु द्वीप पर ही स्थित है। सबसे बड़ा द्वीप जो है होन्सु, इसी द्वीप पर टोक्यो स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है वैनगंगा और नलगंगा नदी जोड़ो परियोजना, यह महाराष्ट्र सरकार द्वारा मंजूरी दी गई है, इसकी घोषणा की गई है। वैनगंगा नलगंगा नदी के पानी को जोड़ने की मंजूरी दी गई है। तो वैनगंगा क्या है? वैनगंगा गोदावरी नदी की सहायक नदी है और नलगंगा जो है यह तापी नदी की सहायक नदी है, इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है Paris Olympic 2024 का समापन समारोह 11 अगस्त को होगा। 26 जुलाई से 11 अगस्त तक पेरिस में ओलंपिक हो रहा है, तो 11 अगस्त को समापन समारोह यानी कि क्लोजिंग सेरेमनी होगी। तो क्लोजिंग सेरेमनी में भारत के ध्वजवाहक कौन होंगे? तो मनु भाकर को पहले ही नामित किया गया था, अब उनके साथ p r sreejesh भी होंगे, इनकी भी, इसकी भी घोषणा की गई है। P R Sreejesh hockey team के गोलकीपर हैं, हॉकी, भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर हैं। हॉकी टीम ने अभी कांस्य पदक जीता है, तो P R Sreejesh, P R Sreejesh को यह नई जिम्मेदारी दी गई है। और इसके साथ और क्या जिम्मेदारी दी गई है? तो p r sreejesh को junior men's hockey team, junior men's hockey team का हेड कोच यानी कि मुख्य कोच नियुक्त किया गया है p r sreejesh को। ये भी ध्यान रखिएगा, हॉकी इंडिया द्वारा p r sreejesh को। p r sreejesh को 2015 में अर्जुन पुरस्कार मिल चुका है, 2015 में अर्जुन पुरस्कार और पद्मश्री मिल चुका है 2017 में।
2017 में पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कब मिला है, पुरस्कार कब मिला है, तो 2021 में, ये भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार P R Sreejesh केरल से बिलोंग करते हैं, इसे भी ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट, तो कमेंट में यह बताइएगा कि एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाले प्लेयर कौन है, एक ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाले प्लेयर कौन है, कमेंट में यह बताइएगा, ये जवाब दीजिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, ये ओलंपिक लिस्ट है, जो कंप्लीट ओलंपिक लिस्ट 2024 के बाद समर ओलंपिक और विंटर ओलंपिक कब होंगे और कहाँ होंगे, ये कंप्लीट लिस्ट है, इसे भी आप लोग देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। यह मैस्कॉट है, शुभंकर है, फ्रिज जिसका नाम है, 2024 पेरिस ओलंपिक का शुभंकर लाल टोपी है, जो कि पेरिस की क्रांति से संबंधित इस टोपी का। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है aman shehrawat। aman shehrawat हरियाणा के के खिलाड़ी हैं। सत्तावन किलोग्राम, 57 किलोग्राम कैटेगरी में फ्री स्टाइल कुश्ती में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीता है, कांस्य पदक जीत लिया है। तो भारत के लिए इन्होंने छठा मेडल जीत लिया। भारत को अब सिक्स्थ मेडल हो गए हैं ओलंपिक में, तो चौबीस पेरिस ओलंपिक में सिक्स मेडल हो गए हैं। तीन, तीन मेडल हुई जीता है भारत ने शूटिंग कैटेगरी में, एक हो गया हॉकी में, हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता, एक जेवलिन थ्रो में यानी कि field, track and field category में, और यहाँ और एक हो गया कुश्ती में। तो छः मेडल टोटल सिक्स मेडल हो गए हैं। aman shehrawat ने किसे हराया है? प्यूर्टो रिको, प्यूर्टो रिको के खिलाड़ी डेमियन टॉय क्रूज को हराया है। प्यूर्टो रिको कैरेबियन कंट्री है, इसके बारे में मैप में बताऊंगा प्यूर्टो रिको कहाँ है, इसको मैप के माध्यम से भी समझेंगे। और aman shehrawat ने इसे हराया है, उनके हराने के साथ ही, इस मेडल के जीतने के साथ ही, ब्रॉन्ज मेडल जीतने के साथ ही aman shehrawat भारत के सबसे युवा खिलाड़ी बन गए हैं ओलंपिक मेडल जीतने वाले। कितने वर्ष की एज में? 21 वर्ष 24 दिन, 21 वर्ष 24 दिन में इन्होंने यह कारनामा कर दिखाया। इसके पहले badminton player PV Sindhu, PV Sindhu ने 2016 में रियो डी जेनेरियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था 21 वर्ष 1 महीने 14 दिन की उम्र में। तो सबसे युवा खिलाड़ी पीवी सिंधु थी, इनका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है। परंतु ये महिला में अभी भी फर्स्ट है और पुरुष में ये बन गए हैं aman shehrawat। PV Sindhu महिला में अभी भी फर्स्ट हैं। तो सबसे युवा खिलाड़ी aman shehrawat बन गए हैं, अब ओलंपिक में मेडल जीतने वाले हैं, पीवी सिंधु का को रिकॉर्ड तोड़ते हुए।
ओलंपिक में अब तक कितने मेडल भारत ने जीते हैं और लगातार पांचवा मेडल इस तरह जीता हुआ है भारत के। aman shehrawat ने लगातार पांचवा मेडल जीता ओलंपिक के लिए, भारत के लिए ओलंपिक कुश्ती में। तो ये भी लिस्ट देख लेते हैं कब कब और किसने जीता है और लगातार पांचवी बार किस तरह से हुआ है। तो पहला मेडल जो कुश्ती के लिए आया था के डी जाधव द्वारा उन्नीस सौ बावन में, 1952 में ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था हेलसिंकी ओलंपिक में, हेलसिंकी ओलंपिक में। दूसरा आया था सुशील कुमार द्वारा, सुशील कुमार द्वारा 2008 में, 2008 के 8 में बीजिंग ओलंपिक में, इन्होंने इसमें भी कांस्य, कांस्य पदक जीता था। और तीसरा जो मेडल आया था सुशील कुमार द्वारा ही कुश्ती में, एक कुश्ती की बात कर रहा हूं मैं, ये भी जरा ध्यान रखिएगा, रेसलिंग, कंप्लीट रेसलिंग लिस्ट है। 2012 में सुशील कुमार द्वारा 2012 में लंदन ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता गया था। तो दो मेडल सुशील कुमार द्वारा। तीसरा मेडल जो था, चौथा मेडल, तीन मेडल यहाँ हो गए, आठ मेडल टोटल कुश्ती में है, तो तीन मेडल तो अब तक हो गए, दो कुश, दो सुशील कुमार और एक के डी जाधव। तीस, चौथा मेडल, चौथा मेडल योगेश्वर दत्त, योगेश्वर दत्त द्वारा 2012 में ही लंदन ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। पांचवा मेडल साक्षी मलिक, यानी कि पहली महिला पहलवान कुश्ती रेसलर में पहली महिला पहलवान द्वारा यह मेडल जीता गया था 2016 में। 2016 में ब्रॉन्ज मेडल रियो ओलंपिक में, रियो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता साक्षी मलिक ने। जो सिक्स्थ मेडल था, छठवां, छठवां मेडल था रवि कुमार दहिया द्वारा 2020 में, 2020 के टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने जीता था, रवि कुमार दहिया ने सिल्वर मेडल, रजत पदक जीता था। और 2020 में ही बजरंग पुनिया ने, बजरंग पुनिया ने 2020 में ही कौन सा मेडल जीता था? तो ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कांस्य पदक जीता था बजरंग पुनिया ने। और इसके बाद आठवां मेडल जीता है aman shehrawat ने कांस्य पदक 2024 Paris Olympic में। इस प्रकार से ओलंपिक में भारत के टोटल एट मेडल हो गए हैं, एट मेडल हो गए हैं कांस्य कुश्ती के क्षेत्र में एट मेडल हो गए, जिनमें कि दो सिल्वर मेडल हैं और सिक्स्थ छः जो है ब्रॉन्ज मेडल है। ब्रॉन्ज मेडल इस तरह से कंप्लीट डिटेल है। तो सबसे युवा खिलाड़ी बन गए aman shehrawat। दो बार ओलंपिक में कुश्ती पदक में जीतने वाले सुशील कुमार यादव हैं, दो मेडल जीतने वाले कुश्ती में। पहली महिला रेसलर कौन है मेडल जीतने वाले ओलंपिक में? साक्षी मलिक। दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार सोलह में इन्होंने जीता था रियो ओलंपिक में कांस्य पदक।
आप थोड़ा प्यूर्टो रिको भी देख लेते हैं, जहाँ के खिलाड़ी को जो डेरियन टॉय क्रूज जो खिलाड़ी है इनको हराया है aman shehrawat ने। 57 वर्किंग कैटेगरी, 57, ये भी ध्यान रखिएगा किस कैटेगरी में, 57 के फ्री स्टाइल कैटेगरी में इन्होंने हराया है, पार्टिसिपेट किया। ये देखिए, ये इधर है ये अपना दक्षिण अमेरिका और इधर है उत्तरी अमेरिका, और ये है कैरेबियन सी, ये अटलांटिक ओशन, अटलांटिक महासागर, यह हैती है, ये क्यूबा है, और यहाँ है प्यूर्टो रिको, ये प्यूर्टो रिको, ये आइलैंड है, प्यूर्टो रिको द्वीप है, कैरेबियन कंट्री है। तो यहाँ ही के इसी देश के कंट्री खिलाड़ी को, इसी देश के खिलाड़ी को डेरियन टॉय क्रूज जिनका नाम है, इनको हराया है aman shehrawat ने और ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। तो लगातार पाँच, लगातार पाँच ओलंपिक में देखिए यहाँ से 2008, 2008, 2012, 2016, 2020 और 2024 या 2024, और कुश्ती में जो ओलंपिक मेडल जीतने की जो कंटिन्यू है, कंटिन्यूटी है, उसको कंटिन्यू रखा है aman shehrawat ने। लगातार पांच ओलंपिक में कुश्ती में मेडल मिला है भारत को, लगातार पांच ओलंपिक में, 2008, 2012, 2016, 2020 और 2024, लगातार समर ओलंपिक सभी हैं ये, लगातार पांच ओलंपिक में। आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ लोग सेशन पसंद आया होगा और आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।